हाय एवरीवन, इस वीडियो में JHARKHAND GK का एक प्रैक्टिस सेट करते हैं जो JPSC और JSSC के एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में झारखंड से बनने वाले 30 महत्वपूर्ण सवाल कवर किए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं JHARKHAND GK practice set संख्या 29। तो इस सेट का पहला सवाल है, झारखंड में अभी तक सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड किसका है? तो झारखंड में सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड अर्जुन मुंडा और शिबू सोरेन का है। वे कितनी कितनी बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं? वे तीन तीन बार झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो अभी तक वो अर्जुन मुंडा और शिबू सोरेन झारखंड में सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड है। और झारखंड के मुख्यमंत्री से जितने भी सवाल बन सकते हैं सारे सवाल यहाँ नोट कीजिए। तो झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी थे। और बाबूलाल मरांडी का संबंध किस राजनीतिक दल से था? भारतीय जनता पार्टी। अगला सवाल बाबूलाल मरांडी से क्या पूछा जाता है? बाबूलाल मरांडी मुख्यमंत्री के बनने के बाद कहाँ का विधानसभा चुनाव जीते थे? तो रामगढ़ विधानसभा का उपचुनाव जीते थे। अगला सवाल क्या बनता है? राम झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री कौन थे? अर्जुन मुंडा झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री थे। इसके बाद झारखंड के तीसरे मुख्यमंत्री कौन हुए? शिबू सोरेन। अगला सवाल मुख्यमंत्री से क्या बनता है? झारखंड के पहले निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन थे? निर्दलीय मुख्यमंत्री की बात करें तो मधु कोड़ा हो जाएगा। अगर बात करें झारखंड के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री कौन थे? गैर आदिवासी मुख्यमंत्री में रघुवर दास हो जाएंगे। अगर बात करें वो हेमंत सोरेन जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, झारखंड के किस नंबर के मुख्यमंत्री हैं? 11वें नंबर के मुख्यमंत्री हैं। दूसरा सवाल क्या है? झारखंड का सबसे प्राचीन एवं अत्यंत लोकप्रिय वाद्य यंत्र कौन है? तो झारखंड का सबसे लोकप्रिय वाद्य यंत्र कौन है? मांदर। तो इसका सही आंसर है मांदर। तीसरा सवाल की ओर बढ़ते हैं। झारखंड का वह स्थान लाह के निर्यात के लिए अग्रणी स्थान रखता है। तो लाह के निर्यात की दृष्टि से अग्रणी स्थान किसका है? टोरी। और टोरी लाह निर्यातक केंद्र टोरी है, जो किस जिले में है? टोरी जो है लातेहार जिले में है। आपको बताना है टोरी से कौन सा नदी का उद्गम है, कौन सा नदी टोरी से निकलती है जो लातेहार जिले में है। चौथा सवाल क्या है? झारखंड में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित एकमात्र लोकसभा सीट कौन सी है? तो अनुसूचित जाति के लिए, एससी के लिए झारखंड में आरक्षित एकमात्र लोकसभा सीट कौन सी है? पलामू लोकसभा सीट। और झारखंड में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है? आठ, चौदह है। चौदह सीटों में से आठ सीट जो है अनरिजर्व है और पाँच सीट जो है एसटी के लिए रिजर्व है और एक सीट है एससी के लिए रिजर्व है। और एससी के लिए रिजर्व सीट कौन सा है? पलामू। अगर पूछा जाए झारखंड का सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र कौन सा है? सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र सिंहभूम है। अगर पूछा जाए झारखंड का सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र चतरा। पांचवा सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो झारखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो जनसंख्या घनत्व 414 है। अगर पूछा जाए झारखंड का लिंगानुपात कितना है? नौ सौ सैंतालीस लिंगानुपात है और 414 जनसंख्या घनत्व है। पांचवा सवाल क्या है? छठा सवाल, तो झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? तो झारखंड का शिमला जो है रांची को कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रांची। और रांची को ही झरनों और जलप्रपातों का शहर भी कहा जाता है।
झारखंड राज्य के प्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्रिका का नाम क्या है? तो प्रथम हिंदी दैनिक पत्रिका का नाम क्या है झारखंड का? राष्ट्रीय भाषा। तो इसका सही आंसर है राष्ट्रभाषा झारखंड के प्रथम हिंदी दैनिक पत्रिका है। आठवां सवाल क्या है? झारखंड सरकार के प्रथम मंत्रिमंडल में एकमात्र महिला मंत्री कौन थी? तो झारखंड सरकार का गठन कब हुआ था? पहली बार पंद्रह नवंबर 2000 को। तो एक उस किसके नेतृत्व में हुआ था? उसके मुख्यमंत्री थे बाबूलाल मंडी। तो बाबूलाल मंडी के मुख्य मंत्रिमंडल में एकमात्र महिला मुख्यमंत्री कौन थी? जोबा मांझी। तो झारखंड के पहले महिला मंत्री कौन है? जोबा मांझी। अगला, अर्जुन मुंडा किस वर्ष पहली बार मुख्यमंत्री बने थे? तो अर्जुन मुंडा झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री हैं और वे झारखंड में तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो पहली बार मुख्यमंत्री कब बने थे? 18 जनवरी 2003 को। तो अगर पूछा जाए तो 18 जनवरी 2003 को मुख्यमंत्री बने थे, झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री बने थे। अगला सवाल, झारखंड राज्य में एकमात्र छावनी बोर्ड रामगढ़ में विद्यमान है, तो छावनी बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा छावनी बोर्ड का अध्यक्ष जो है छावनी का कमांडिंग ऑफिसर। तो झारखंड में एकमात्र छावनी बोर्ड कहाँ पे है? रामगढ़ में। और छावनी बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? छावनी का कमांडिंग ऑफिसर। ग्यारहवां सवाल देखते हैं, मधु कोड़ा किस वर्ष मुख्यमंत्री बने थे? तो मधु कोड़ा किस वर्ष मुख्यमंत्री बने थे? तो इसका सही आंसर है 2006 में। 18 सितंबर 2006 को ये मुख्यमंत्री बने थे और कब तक रहे थे? 27 अगस्त 2008 तक। अगला सवाल देखते हैं, और मधु कोड़ा से महत्वपूर्ण सवाल क्या पूछा जाता है? तो मधु कोड़ा झारखंड के पहले निर्दलीय मुख्यमंत्री थे। झारखंड विधानसभा में सबसे कम उम्र की महिला विधायक अंबा प्रसाद है, तो अंबा प्रसाद किस विधानसभा का प्रतिनिधित्व करती है? तो झारखंड विधानसभा में सबसे कम उम्र की महिला विधायक कौन है? अंबा प्रसाद। और अंबा प्रसाद का विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? बड़का गांव। तो इसका सही आंसर है बड़का गांव। तेरहवां सवाल, 2010 में बनी अर्जुन मुंडा सरकार में मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री कौन थे? तो 2010 में अर्जुन मुंडा सरकार जब बना था तो उसमें उप मुख्यमंत्री कौन थे? तो उप मुख्यमंत्री थे हेमंत सोरेन। तो सही आंसर है हेमंत सोरेन उप मुख्यमंत्री थे। अगला क्या है, झारखंड में उत्कृष्ट विधायक सम्मान के रूप में कितनी राशि दी जाती है? तो झारखंड में उत्कृष्ट विधायक सम्मान के रूप में इक्यावन हजार रुपये दी जाती है। अगर पूछा जाए झारखंड के प्रथम उत्कृष्ट विधायक कौन थे? तो विश्वेश्वर खां को प्रथम उत्कृष्ट विधायक का सम्मान मिला है। अगला क्या है, वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्रियों के क्रम में किस नंबर पे आते हैं? तो वे ग्यारहवें नंबर पे आते हैं। तो सही आंसर है ग्यारहवें नंबर पे। 2014 में झारखंड के किस मंत्री को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा बर्खास्त किया गया था? तो किस वर्ष बर, किसके किसको बर्खास्त किया गया था, यानी कि मंत्रिमंडल से हटाया गया था? चंद्रशेखर दुबे। और चंद्रशेखर दुबे किस नाम से प्रसिद्ध है? ददई दुबे के नाम से।
झारखंड में प्रथम प्रथम बार वो राष्ट्रपति शासन लागू होने के समय मुख्यमंत्री कौन थे? तो झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगा था? 19 जनवरी 2009 को। तो 19 जनवरी 2009 को झारखंड में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा और वह अभी तक तीन बार झारखंड में राष्ट्रपति शासन लग चुका है। उस समय मुख्यमंत्री कौन थे जब पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था? तो शिबू सोरेन। अगला सवाल देखते हैं, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति करता है राज्यपाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राज्यपाल। आपको बताना है झारखंड विधानसभा के पहले प्रोटेम स्पीकर कौन थे। अगला क्या है, झारखंड के उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री कौन है? तो उत्पाद और मद्य निषेध मंत्री कौन है? जगरनाथ महतो। और जगरनाथ महतो झारखंड के शिक्षा मंत्री भी है। अगला सवाल देखते हैं, डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजाति कल्याण शोध संस्थान द्वारा झारखंड के किस राजनीतिक पार्टी के इतिहास एवं उत्पत्ति की जड़ पर शोध अध्ययन किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है झारखंड मुक्ति मोर्चा के उत्पत्ति और विकास पर डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजाति कल्याण शोध संस्थान अध्ययन करेगा। अगला क्या है, 2001 में उत्कृष्ट विधायक सम्मान किसे मिला था? तो 2001 में उत्कृष्ट विधायक सम्मान विश्वेश्वर खां को मिला था। तो विश्वेश्वर खां को 2001 में उत्कृष्ट विधायक सम्मान का पुरस्कार मिल चुका है। अगला सवाल क्या है, अब तक कितनी महिला विधायकों को उत्कृष्ट विधायक सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है? तो इसका सही आंसर है तीन। तो अभी तक तीन महिला विधायक को उत्कृष्ट विधायक सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है झारखंड में। अगला क्या है, मुखिया की अनुपस्थिति में उप मुखिया द्वारा मुखिया के कार्यों का निर्वहन अधिकतम कितने समय तक किया जा सकता है? अगर अगर किसी कारणवश मुखिया सत्ता में नहीं है तो मुखिया के कार्यों का निर्वहन उप मुखिया उप मुखिया द्वारा अधिकतम छः महीना तक किया जा सकता है। तो छः महीना अधिकतम है। अगला क्या है, खनिज उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तो खनिज उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का भारत में स्थान कितना है? पहला। अगर पूछा जाए कितना खनिज का उत्पादन अकेले झारखंड करता है तो चालीस परसेंट। रांची के बुंडू में स्थित सूर्य मंदिर को पत्थर पर लिखी कविता की संज्ञा दी जाती है। इस मंदिर के शिल्पकार कौन है? तो इसमें तीन सवाल हैं, कौन कौन? तो सूर्य मंदिर कहाँ पे है? रांची के बुंडू में। और इस मंदिर को किसकी संज्ञा दी जाती है? पत्थर पर लिखी कविता। तो इस मंदिर के शिल्पकार कौन थे? S R N Kalia. तो सूर्य मंदिर बुंडू के शिल्पकार कौन थे? S R N Kalia. और सूर्य मंदिर बुंडू को किस क्या क्या संज्ञा दिया जाता है? पत्थर पर लिखी कविता। अगला क्या है, भारत के कुल खनिज उत्पादन में झारखंड का हिस्सा लगभग कितना प्रतिशत है? तो भारत के कुल खनिज उत्पादन में झारखंड का हिस्सा चालीस परसेंट है। सत्ताईसवां सवाल देखते हैं, कृषि विभाग के अनुसार झारखंड कितने भूमि जलवायु उप क्षेत्र में विभाजित है? तो कृषि विभाग के अनुसार झारखंड तीन भोग तीन जलवायु उप क्षेत्र में विभाजित है। तो तीन कृषि जलवायु उप क्षेत्र में विभाजित है। कितने? तीन। अगला सवाल, जलवायु के प्रमुख घटक जो झारखंड राज्य के वन क्षेत्र के जलवायु को प्रभावित कर रहे हैं, तो जलवायु के प्रमुख घटक कौन है जो झारखंड के वन क्षेत्र के जलवायु को प्रभावित कर रहे हैं? तो जंगलों में आग। तो जंगलों में आग के कारण वन क्षेत्र प्रभावित हो रहा है। उनतीसवां सवाल, झारखंड के नब्बे परसेंट क्षेत्र में किस युग की चट्टानें पाई जाती है? तो झारखंड के नब्बे परसेंट क्षेत्र में आर्कियन युग की चट्टानें पाई जाती है। तो सही आंसर है आर्कियन युग। तीसवां सवाल देखते हैं, झारखंड की एकमात्र नदी जिसमें नाव चलाई जा सकती है। तो झारखंड का एकमात्र नदी कौन है जिसमें नाव चलाई जा सकती है? मयूराक्षी नदी। और मयूराक्षी नदी निकलती कहाँ है? तो देवघर के त्रिकुट पहाड़ी से। तो ये थे JHARKHAND GK से बनने वाली तीस महत्वपूर्ण सवाल। अगले वीडियो में कुछ अन्य सवालों के साथ मिलते हैं, तब तक पुराने वीडियो देखते रहें। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।